नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सोनिया चेतन कानुन गोर अमेजिंग फैक्ट्स बाई सोनिया में आपका स्वागत है तो आज मैं लेकर के आई हूँ आपके पास एक नया टॉपिक कि घर के अंदर आपके अगर वास्तु दोश है तो उसका पता आप कैसे लगा सकते हैं वैसे आजकल का ट्रेंड हो गया है कि जो भी आने वाली जनरेशन है या फिर हम जो जनरेशन में जी रहे हैं वो खास कर खयाल रखती है हर एक चीज में वास्तु दोश का तो अगर हमें पहले से पता हो कि इन सी जो से हमें साफधानी रखनी चाहिए तो हमारे लिए चीज़या असान हो जाती हैं चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वैल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको ऐसे ही सुन्दर सुन्दर अच्छे अच्छे टॉपिक्स में देती रहूं चलिए शुरू करते हैं वास्तु सास्त्र में दो तरह की उरजाएं काम करती हैं एक होती है पॉजिटिव और दूसरी होती है नेगिटिव इसी एनरजी पर सब कुछ डिपैंड करता है जहां पॉजिटिव एनरजी होती है वहाँ खुशियां होती है उमंग होती है उत्सा होता है और वहीं अगर नेगिटिव एनरजी होगी तो बहुत सारी परिशानिया तनाव जनम अपने आप ले लेंगे बने हुए काम बिगणने लगेंगे धन की हानी होने लगेगे और सेहत जो है वो भी बिगणने लगेगी आपकी कड़ी महनत और लगातार प्रयास के वापजूत धन संबंदी समश्याएं दूर नहीं होती आर्थिक इस्तिती दामाडोल होती रहती है वास्तु दोश दक्षिन पश्यम दिशा में होने पर पैसे की समश्याएं बनी रहती है पैसे ठहरते नहीं हैं आपकी सेविंग ना के बराबर होती है इस दिश्या में वास्तु दोश होने पर तलाग की इस्तिती तक बन जाती है और पारिवारी कल है दिनों दिन बढ़ता जाता है ऐसे में यह जरूरी है कि घर के मुख्य द्वार जो में गेट है या फिर खिड़की है उसकी दिश्या बदली जाए इस संधर्व में हमें बहुत सारी जानकारिया मिली है जैसे इन वास्तुदोशों को आखिर किस तरीके से हम दूर कर सकते हैं बहुत कम लोग इस बात को समझ पाते हैं कि उनके घर में वास्तुदोश है ऐसे में आप कैसे जाने आपके घर में वास्तुदोश से सम्मंदिस समझ चाएं हैं भी या नहीं यहाँ पर छोड़ी छोड़ी बाते हम समझा रहे हैं आपको जो आपको मदद करेंगी इन सब चीजों से बाहर निकलने में घर में प्रवेश करने पर आपको तरो ताजगी का एहसास नहीं होता यानि आप फ्रेशनेस फिल नहीं करते तो समझ लीजिए कि आपके घर में व दोश भी बहुत कम महसूस होता है अकसर व्यर्थ की परिशानियों में उलजे रहते हैं पारिवारिक समझाओं में भी चिंता और तनाव ही रहता है अधिकतर गलत लोगों से मुलाकात होती रहती है वे वज़े ही तकलीफें परिशानी और बिमारी बनी रहती है बिजनेस नौकरी में भी दिकतों का सामना करना पड़ता है यदि वायव विकोन मतलब उत्तर पश्चिम में वास्तो दोश है तो उसके भी दुश प्रभाब होते हैं जैसे कोट कचरी से संबंदी समझाएं होंगी मांसिक परिशानिया होंगी इस तरह अगर दक्षिन पूर्व में वास्तो दोश है तो घर में चोरी होना, कर्जदार होना, पैसो का कहीं पर फस जाना, बिमारी में खास तोर पर ब्लड प्रेशर, डाइबिटीज में समझा आना आपको पर सकता है भारी आगने कोन जो होता है वो मुख्य प्रवेश द्वार, बोर बेल या सैप्टिक टैंक आदी के होने से नेगेटिव एनरजी का और ज्यादा विस्तार करता है, तो चलिए, वास्तो दोश को दूर करने के आसान स्मार्ट टिप्स मैं आपके साथ शियर करती हूँ, वास्तो के अनुसार, घर के में गेट पर सिंदूर से 9 इंच लंबा और 9 इंच चोड़ा स्वास बनाएं, ऐसा करने से हर तरह की नेगेटिव एनरजी और वास्तो दोश दूर हो जाते हैं, हर मंगलवार को ऐसा करने से मंगल ग्रह से जुड़े दोश भी दूर हो जाते हैं, घर में साप, उल्लू, कबूतर, कोवा, चील जैसे जानवर पक्षियों की मूर्थियां, गर की में डोर के सामने पानी का जमा होना, कीचर, गंदगी बिलकुल नहीं होनी चाहिए, इस बात का विशेश ज्यान रखें, क्योंकि अगर ऐसा होता है, तो वास्तो दोश का अधिक प्रवाब पड़ता है, घर की लोगों की सिहत बिगड़ने लगती है, धन की हानी होती है, तो कोशिश करें कि घर के मुख्य दुवार के बाहर साफ सफाई रहे, घर से नेगेटिव एनरजी को दूर करने के लिए धूप और ताजा हवा का आना आवशक है, इसलिए खिड़कयां खुली रखें, घर में रखें बेकार के और गयर जुरूरी सामान को तुरंत हट है, उन्हें स्टोर करके ना रखें, यदि हो सके तो उन्हें शनिवार को घर से नक्याले, आगने कौन में मनी प्लांट लगाने से सकारात्मक उर्जा का विस्तार होता है, आगने कौन कौन सा होता है, दक्षिन और पूर्व की तरफ, घर में नेगेटिव एनरजी को दूर करने के लिए, तुल्ची लगाईए, मनी प्लांट लगाईए, गुलाव लगाईए, बेला लगाईए, इशान कौन कौन सा होता है, उत्तरपूर, जहां पर तुल्ची का पौधा लगाने से पॉजिटिव एनरजी मिलती है, नेगेटिव एनरजी घर से दूर करने के लिए एक मिट्टी के दिये में दो कपूर और तीन लॉंग जलाएं सुक सम्रदी, धन और स्वभाग्य के लिए घर के प्रवेश द्वार पर भगवान गनीज जी की मूर्थी जरूर लगाएं ज्यान दे, द्वार के आगे और पीछे, दोनों तरफ मूर्थी की तस्वीर होनी चाहिए नैतत्य कॉर्ण में पित्रों की तस्वीर लगाने से पॉजिटिव एनरजी का विस्तार होता है जी हाँ, नैतत्य कॉर्ण मतलब दक्षिन पश्चिम की तरफ यदि आपका केचिन वास्थू के अनुसार गलत जगये पर है तो अपनी रसूई के दक्षिन पूर्व कॉर्ण में अगनी तत्व को सक्रिये करें इसके अलावा अगनी तत्व के प्रतिनिधत्व वाले वस्तू जैसे लाल बल्व जलाने से भी पॉजिटिव एनरजी मिलती है शाम को देशी गी का एक दिया जरूर जलाएं और घर के आगने कॉर्ण को एक्टिव करें बैड्रूम में बैड के पास नैचुरल कॉर्टिज क्रिस्टल का बावल रखें इससे तनाव नहीं होगा, सुक शान्ती होगी, सुकून होगा हरुमान जी और राम जी की गले मिलते हुए तश्वीर वायव विकॉन में लगाने से सपोर्ट सिस्टम मजबूत होता है पिरेमिड का इस्तमाल करके भी वास्तु दोश को दूर किया जाता है यही नहीं, हमारी जो पॉजिटिव सोच होती है वो भी वास्तु दोश के लिए काफी अच्छी होती है जैसे हमेशा अच्छा सोचे, अपने देखने का नजरिया बदलने शिकायते कम करें, परिशानियों पर फोकस ना करें क्योंकि जिस चीज पर आप फोकस करते हैं, वही होती चली जाती है हमेशा हस्ते मुस्कुराते रहें एक्सराइज, मेडिटेशन करें और दूसरों को हमेशा खुश रहें रखें, जितना आप लोगों को खुश रखेंगे आपके पास खुशियां आटोमेटिकली आना स्टार्ट हो जाएंगी तो मुझे उमीद है कि मैंने जो आपको टिप्स बताए हैं उनसे आपको काफी फाइदा होगा अगर आप इन्हें उप्योग मिलाएंगे धन्यवाद